नमस्कार सातियों स्वागत है आपका विलोड़ा लोक वानी में देख सकते हैं आईएस की डिगरी के आगे जिला प्रसासन ने गुटने टेक दिये हैं परिवन विबाग अभी तक आईएस से पूछने की इमत नहीं कर सका कि बत्ती की स्विकरती से लगई की साधेश से इन आईएस मोदें ने साबित कर दिया है हमारी तरफ से निरंतर प्रियास किया जा रहा है हम बार बार हर दिन आपको दिखा रहे हैं बत्ती अभी भी लगी हुई है अभी हम यूईटी पहुचे हैं आपको दिखा रहे हैं नगर विकास नियास एक ओटोनोमस है अर्द सरक सारी कार्यला है नौन फिल पॉस्टिंग है उसके बावजूद आईएस की हट दर्मिता के आगे पूरे जिला प्रसासन ने गुटने टेक रहे हैं कई बार शिकायत कर दी फोन कर दिये मौके पर परिवहन विवाग अभी तक भी नहीं आया है और नहीं किसी प्रकार की कोई कारवई अमल में लाई गई है आप इस वीडियो को ज़्यादे से ज़्यादा शेयर करें हम आपको निरंतर दिखाते रहेंगे कि किस प्रकार आईएस अपनी डिगरी का नाजाज फाइदा उठा रहे हैं और नियमों को तोड़कर साए जनता को ये मेसेज दे रहे हैं कि इ आईएस की डिगरी बड़ी है आप निरंतर हमारा साथ दें और इस पोस्ट को ज़्यादा शेयर करें आईएस की डिगरी और कानून दोनों के बीच संगर से जहां बड़े-बड़े अधिकारी मंत्री गर्ण सरकार कहती है कि देश में कानून का राज हो कानून व्यवस्ता मजबूत हो वहाँ आईएस कानून को दत्ता बता रहे। जिला ब्रशासन को दत्ता बता रहे रहे हैं और अपनी हट-धरमिता के चलते है गाड़ी पर बत्ती लगा कर भूम रहे हैं और बताने के लिए तयार भी नहीं है कि उन्नोंने ये बत्ती किस आदेश से किस स्विक बना रहे हैं और कोई जवाब देने के लिए तयार नहीं है ना प्रवर्तन एजेंसी जवाब दे रहे हैं ना कोई अधिगारी जवाब दे रहे हैं कि बिलोड़ा लोकवनी से मैं नभीन जोसी